नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए सेवई का उपमा। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। ये बहुत हेल्दी है। आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाइए ताकि पहला नोटिफिकेशन आपको मिले और हमारा वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। कुछ चना दाल, कुछ बीन्स, कुछ गाजर, कुछ हरी हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन, कटा हुआ टमाटर, कटा हुआ प्याज और ये सेवई और कुछ पंचफोरन, नमक, हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर और गरम मसाला लिए हैं। आइए दोस्तों बनाते हैं। हमने यहाँ पर पैन गरम कर लिए हैं। अब यहाँ पर सेवई को डालेंगे। हम पहले तेल डाल दिए थे, तेल में अब यहाँ पर सेवई को फ्राई कर रहे हैं। देखिए हमारा सेवा फ्राई हो गया अच्छे से। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। सेवई के लिए अब यहाँ पर पानी गरम कर रहे हैं। अब यहाँ पर पानी लिए हैं, दो कप पानी लिए हैं। अब इसको गर्म करने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए गर्म हो गया है। अब इसमें उबला हुआ पानी में अब सेवे को डालेंगे। देखिए कितने अच्छे से उबल रहा है। अब इसमें वन फोर टेबलस्पून नमक डाल देते हैं। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। याद रखिए हमें बस इसको 10 मिनट तक उबालेंगे, देन इसको स्टेन करेंगे। ये हम यहाँ पर कवर करें ताकि जल्दी जल्दी पक जाए। देखिए सेवियाँ अच्छे से पक गया है। आप इसको स्टेन कर लेते हैं। सेवियाँ का उपमा जब भी आप बना रहे हैं, आप अदरक लेना मत भूलिए। अदरक लेने से आप सेवियाँ उपमा खाते हैं तो गैस नहीं होता है। आप चाहे तो काली मिर्ची थोड़ा डाल सकते हैं, ये सब हमारे सेहत के लिए अच्छा होता है, कुछ गैस नहीं होगा। इसीलिए दोस्तों हम यहाँ पर अदरक मस्त चाहिए। वही पैन लेते हैं। आप यहाँ पर टू टेबलस्पून ऑयल ले रहे हैं। अब इसमें पंचफोरन को डालेंगे। अब इसमें कटा हुआ प्याज को डालेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा नमक डालेंगे, वन फोर टेबलस्पून नमक डालेंगे। अब ये सबको अच्छे से फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिए हमने यहाँ पर। देखिए प्याज हमारा अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब यहाँ पर लहसुन और अदरक, हरी मिर्ची, ये सबको मिलाकर अच्छे से फ्राई करेंगे। अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, प्याज को अच्छे से फ्राई करने के बाद हम यहाँ पर टमाटो को ले रहे हैं। आप चाहे तो अपने हिसाब से टमाटो ले सकते हैं। हमने यहाँ पर दो टमाटो लिए हैं। आपको ऑयल चाहिए तो आप इसी तरह ऑयल ले सकते हैं ताकि ऑयल का स्मेल भी नहीं आएगा, अच्छे से पक जाएगा।
इसी तरह हम बाकी सब्ज़ी को डाल दिए हैं। अब ये सबको हमें फ्राई करना है अच्छे से। देखिए सब्ज़ी हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें स्टेन किया हुआ सेवई को यहाँ पर डाल देते हैं। देखिए डाल दिए। अब ये सबको अच्छे से हमें मिक्स करना है। आपको यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा काली मिर्ची पाउडर डाल सकते हैं, वन टेबलस्पून, ताकि आपका स्वाद बढ़ जाए। उसके साथ साथ आपका एसिडिटी भी नहीं होगा। मिक्स करने के बाद अब यहाँ पर वन टेबलस्पून गरम मसाला डालकर इसको मिक्स कर लेते हैं। देखिए अब हमारा रेडी है सेवई उपमा। लाल मिर्ची चाहे तो आप डाल सकते हैं, आपको पसंद है तो। हमारा अभी रेडी है। आइए दोस्तों सर्व करते हैं। देखिए कितना सुंदर बना है। आप इसी तरह बनाइए और खाइए।
हेल्दी सेवई उपमा खाने के बाद आपका एसिडिटी नहीं होगा, आपका खाने की ज़रूरत नहीं, मेडिसिन। आप इसी तरह बनाइए और खाइए।
हमारा वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। Thank you for watching.